Good morning. तो स्टूडेंट्स, आज हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर आज हम डिस्कस करेंगे, तो जैसा कि हमने प्रीवियस लेक्चर में फेस वन जो था Modern History का उसको डिस्कस किया था। तो फेस वन के अंदर हमने जो हिस्ट्री का जो टॉपिक डिस्कस किए थे वो 1900 से 1915 तक के जो मेजर टॉपिक थे वो सारे हमने डिस्कस किए थे। तो आज हम मूव करेंगे सेकंड फेज़ के अंदर। तो जो हमारा सेकंड फेज़ है, we are going to start it from 1915 से 1930 का जो हमारा सेकंड फेज़ है उसको आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके अंदर हम देखेंगे कौन-कौन सी मेजर इवेंट है और क्या उनका मेजर रोल रहता है। ठीक है जी, good morning, good morning to all of you, very good morning जी। सो, अब हमारा जो फेस यहाँ पे स्टार्ट होता है 1915 में, तो 1915 से ये थोड़े से जो टॉपिक आज हम देखेंगे, यहाँ पे आपके गांधीयन स्टडी के भी बहुत अच्छे क्वेश्चन जो हैं वो यहाँ पे शॉर्ट आउट हो जाएंगे। तो 1915 में महात्मा गांधी जो हैं वो एक बार फिर से दोबारा सीन पे जो है वो यहाँ पे आते हैं इंडिया के Freedom Struggle के अंदर। साउथ अफ्रीका में उनका बहुत एक लंबा टाइम रहता है, लेकिन अब 1915 के बाद जो हमारा 1915 के बाद हम जितना भी आगे 1947 तक का जो Freedom Struggle है इसको हम देखते हैं कि this is a mostly dominated by the Mahatma Gandhi ji. तो महात्मा गांधी जी का किस तरह से रोल यहाँ पे प्ले किया जाता है उसके बारे में अभी हम देखते हैं। थोड़ा सा हम गांधी जी के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो गांधी जी जिनका बर्थ जो था 1869 में उनका बर्थ हुआ था पोरबंदर और गुजरात में, जैसा कि हम जानते हैं उनका बर्थ हुआ था। और इनके जो फादर थे करमचंद गांधी, ये उस समय पोरबंदर के दीवान हुआ करते थे और इनकी मदर का जो नाम था she was पुतली बाई। और स्टार्टिंग से ही महात्मा गांधी जी के लाइफ के ऊपर उनका मदर का बहुत इन्फ्लुएंस जो है वो रहा है। और उनकी जो रिलीजियस और स्पिरिचुअलिटी की अगर बात करते हैं तो पुतली बाई जी का एक बहुत ही मेजर एक कंट्रीब्यूशन वहाँ पे देखने को मिलता है। अपनी स्टार्टिंग का स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद वो लंदन जाते हैं और लंदन जाते हैं और वहाँ पे फोर्टीन एटीन एटी एट में लॉ की स्टडी लंदन में करते हैं। लंदन में जो उनका टाइम निकलता है, जो 3-4 साल वो लंदन में स्पेंड करते हैं, वो बहुत ही लाइफ चेंजिंग टाइम पीरियड वहाँ पे होता है, क्योंकि गांधी जी वहाँ पे लॉ की स्टडी नहीं करते, उनका एक पर्सनल जो एक पर्सनल लेवल पे भी एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन वहाँ पे देखने को मिलता है। किस तरह से वो वेजिटेरियन डाइट को वहाँ पे सपोर्ट करते हैं और इसके लिए उन्हें, उन्हें एक बड़ा एक लॉन्ग स्ट्रगल से भी निकलना पड़ता है। And the idea of liberty, the idea of justice, the idea of individualism और ये सब चीज़ें जो हैं ये गांधी जी को उनके टाइम के ऊपर वहाँ पे काफ़ी इन्फ्लुएंस जो हैं उस दौर में करती हैं। तो लंदन में स्टडी करने के बाद ये वापस आते हैं और वापस आने के बाद he try to practice law in बॉम्बे में, तो लेकिन वहाँ पे कोई ज़्यादा उन्हें सक्सेस नहीं मिलती है। तो तब वो अपने फादर के साथ जो है उनको सॉरी जो उनका अकाउंट का जो वहाँ पे काम होता है वहाँ पे उनको हेल्प आउट जो है वहाँ पे करते हैं गुजरात गुजरात के अंदर। तो वहाँ पे एक मर्चेंट आते हैं 1893 के पास। तो गांधी जी जो हैं एक गुजराती मर्चेंट होते हैं जिनका नाम होता है दादा अब्दुल्ला। तो दादा अब्दुल्ला जो होते हैं इनका कोई लीगल प्रॉब्लम जो होता है वो वहाँ पे साउथ अफ्रीका में होता है, जहाँ पे वो गांधी जी को बोलते हैं कि अगर आप मेरी यहाँ पे कोई हेल्प कर सकते हैं। तो तब गांधी जी को लगता है कि it is a good opportunity, थोड़ा लॉ का एक्सपीरियंस भी हो जाएगा एंड uh, यहाँ पे मेरे पास अभी कुछ ज़्यादा काम भी नहीं है तो वहाँ पे काम भी हो जाएगा। तो इसके चलते गांधी जी जो हैं वो तेईस साल की उम्र में साउथ अफ्रीका वहाँ पे जाते हैं। और क्योंकि गांधी जी ने बड़ा अपनी लाइफ के तीन चार साल जो है वो लंदन में स्पेंड किए होते हैं, तो वहाँ पे उन्होंने किसी तरह का कोई रेशियल डिस्क्रिमिनेशन या वहाँ पे एक इतना ज़्यादा रैम्पेंट नहीं देखा, ना ही इंडिया में था जितना कि उन्हें साउथ अफ्रीका में देखा। साउथ अफ्रीका में रेसिज्म जो था वो बहुत ज़्यादा था, जितने भी एशियन ब्लैक लोग थे वहाँ पे उनके साथ बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था। वो पब्लिक प्लेसेस पे देर वाज सर्टन प्लेसेस जहाँ पे वो नहीं आ सकते थे, जहाँ पे गोरे लोग जाते थे। अगर ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं तो they were not allowed to go for जो ट्रेन ट्रैवल था उसमें उनको अलाउ नहीं किया जाता था जहाँ पे जाने का। But Gandhi ji was unaware all about this kind of thing. तो तब पीटर मैरिट्सबर्ग का जो मैरिट्सबर्ग का जो रेलवे स्टेशन था वहाँ पे जब Gandhi ji first class ticket लेके ट्रैवल कर रहे होते हैं तो उनको जो उनको बोला जाता है कि आप अपना जो सीट चेंज कीजिए क्योंकि ये कंपार्टमेंट में आप नहीं आ सकते हैं। तो गांधी जी बोलते हैं कि भाई मैंने तो टिकट लिया है, मेरे पास तो फर्स्ट क्लास टिकट है और मैंने पे भी किया, तो why I can not travel in this compartment. Then Gandhi ji was shock to know कि भाई यहाँ पे जो वाइट पीपल हैं सिर्फ वही ट्रैवल कर सकते हैं and all other Asian and black people they could not travel. तो जब गांधी जी उतरने से मना करते हैं तो उनको वहाँ पे ट्रेन से उनको जो है वो बाहर धक्का दे के निकाल दिया जाता है। And it was a very life changing incident जो महात्मा गांधी जी के लाइफ के अंदर यहाँ पे हुआ। तो महात्मा गांधी जी को इसका बहुत शौक भी लगा, लेकिन Mahatma Gandhi made up a mind के I am going to fight against this discrimination, against this injustice, और मैं इसको चुपचाप जो है वो सहन नहीं करूंगा। तो तब यहाँ से इस इंसिडेंट के बाद जो साउथ अफ्रीका हो, साउथ अफ्रीका के अंदर महात्मा गांधी जी ने एक बहुत मास जो प्रोटेस्ट था उसकी यहाँ पे स्टार्टिंग यहाँ पे की जाती है इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बाद यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद महात्मा गांधी जी आ, वहाँ पे एक पब्लिक ओपिनियन को जनरेट करने के लिए, लोगों के अंदर एक अवेयरनेस जो है उसको क्रिएट करने के लिए एक पेपर की शुरुआत करते हैं। This paper was Indian Opinion नाम का एक पेपर स्टार्ट किया जाता है 1903 के अंदर। और ये जो पेपर था ये सिर्फ गुजराती में ही पब्लिश नहीं होता था, गुजराती के साथ साथ इसको हिंदी में, तमिल में और इंग्लिश लैंग्वेज में भी इसको पब्लिश किया जाता था। और इसके एडिटर जो थे, जो इसके अंदर इनको यहाँ पे हेल्प कर रहे थे, he was तो इनके इस पेपर के जो एडिटर थे यहाँ पे, his name was Mansukh Lal Nazar जो थे वो इसको एडिटर यहाँ पे कर रहे थे। तो ये पहला न्यूज़पेपर था जो गांधी जी के द्वारा निकाला गया था, ताकि गांधी जी चाहते थे कि एक तरह का जो अवेयरनेस है वो यहाँ पे स्टार्ट किया जाए। हालांकि इसके अलावा उनके और भी न्यूज़पेपर स्टार्ट किए गए थे, जैसे कि ही स्टार्टेड यंग इंडिया। लेकिन यहाँ पे कई बार क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है यंग इंडिया और इंडियन ओपिनियन, इनको मिक्स किया जाता है। तो इंडियन ओपिनियन का जो न्यूज़पेपर था इट वाज स्टार्टेड इन, ये साउथ अफ्रीका में स्टार्ट किया गया था, लेकिन जो यंग इंडिया का जो न्यूज़पेपर था it was started in India, ये 1918 में इंडिया के जो नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल के लिए इसकी स्टार्टिंग की गई थी। और इसके साथ नवजीवन और गुजरात समाचार भी महात्मा गांधी जी के द्वारा कुछ जो न्यूज़पेपर थे वहाँ पे स्टार्ट किए गए थे। इसके साथ साथ महात्मा गांधी जी ने यहाँ पे एक टॉलस्टॉय जो कि एक रशियन राइटर थे, रशियन थिंकर थे, और टॉलस्टॉय का महात्मा गांधी जी की लाइफ के ऊपर भी काफ़ी इन्फ्लुएंस था। वॉर एंड पीस एक बहुत बढ़िया जो बुक थी वो टॉलस्टॉय के द्वारा लिखी गई थी यहाँ पे। तो टॉलस्टॉय से इंस्पायर होके गांधी जी ने यहाँ पे एक फार्म की स्टार्टिंग की, जहाँ पे आप कह सकते हैं 1904 में जिस तरह से इंडिया में साबरमती आश्रम और ये सारे बनाए गए थे, उसी उसकी जो हम देखेंगे बिगिनिंग जो हम देखेंगे वो साउथ अफ्रीका में यहाँ पे हुई थी। 1904 में यहाँ पे फनिक्स फार्म यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था और ये फर्स्ट फार्म जो था वो यहाँ पे बनाया गया था। ठीक है, इसके बाद गांधी जी यहाँ पे बहुत सारा काम करते थे और यहाँ पे नॉर्मल प्रीचिंग भी की जाती थी, बहुत सारा अवेयरनेस के लेक्चर भी किए जाते थे, जो लोग बीमार होते थे तो उनको ट्रीटमेंट भी दिया जाता था यहाँ पे। तो एक बड़ा क्लोज निट जो इंडियन कम्युनिटी थी वो यहाँ पे जो थी आनी यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी थी, तो उसको यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया यहाँ पे। और इन्हीं के बेस के ऊपर ही गांधी जी ने आगे जाके इंडिया में बहुत सारे आश्रम भी यहाँ पे ओपन किए। तो ये आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि गांधी जी ने पहला आश्रम जो था साउथ अफ्रीका में कौन सा ओपन किया था और कब किया था। The answer is Phoenix Farm and 1904। 1909 में गांधी जी ने एक बुक भी लिखी यहाँ पे, जिसे हम हिंद स्वराज का नाम कहते हैं। हिंद स्वराज की बुक लिखी थी और हिंद स्वराज की बुक के अंदर गांधी जी ने अपनी जो पॉलिटिकल फिलॉसफी थी उसको जो था वो वहाँ पे लिखा था। तो पॉलिटिकल फिलॉसफी अगर हम देखेंगे तो ये आज भी एज ए अगर आप गांधी स्टडी को रीड करते हैं तो जहाँ उसके बारे में गांधी जी गांधी स्टडी के बारे में थोड़ा कोई बुक रीड करना चाहते हैं तो Hind Swaraj is a very good book. इसके अंदर महात्मा गांधी जी की जो फिलॉसफी है उसको बहुत बढ़िया जो है उन्होंने इसके अंदर लिखा है। तो हिंद स्वराज की बुक भी 1909 के टाइम पे यहाँ पे लिखी थी। हालांकि 1909 का टाइम अगर मैं इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे देखता हूँ तो इंडिया में जो फ्रीडम स्ट्रगल यहाँ पे चल रहा था, स्वदेशी मूवमेंट यहाँ पे हो चुकी थी, पार्टीशन ऑफ बंगाल हो चुका था, इस, इस टाइम के ऊपर महात्मा गांधी जी ट्रैवल कर रहे थे साउथ अफ्रीका टू इंडिया, लेकिन अभी तक उन्होंने इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर कोई एक्टिव पार्टिसिपेशन जो था वो यहाँ पे नहीं किया।
इसके बाद यहाँ पे कुछ वॉर भी होती हैं, जैसे कि 1899 में बॉयर वॉर होती है। बॉयर वार के अंदर यहाँ पे क्या था कि ये basically Transvaal, it was a province in South Africa which was very rich in gold. यहाँ पे गोल्ड की माइनिंग हुआ करती थी। यहाँ पे बॉयर गवर्नमेंट यहाँ पे हुआ करती थी, डच गवर्नमेंट जो जैसे हम कहते हैं they were controlling this area. And you know British they this kind का उनका एक एटीट्यूड था, they want to maximise the profit, they want to maximise जितना भी उनको प्रॉफिट किसी माइनिंग से या किसी चीज़ से आ सकता है तो वो उनको मिलना चाहिए यहाँ पे। इसके लिए ये बॉयर वार हुआ था और इसके चलते हम यहाँ पे देखेंगे कि बॉयर जो थे वो they were defeated in this war here. और इस वॉर के अंदर हम यहाँ पे देखेंगे कि बॉयर जो डच लोग थे they were living in South Africa, but still जो कंट्रोल था ट्रांसवाल का वो ब्रिटिश के हाथ में आ जाता है। और बॉयर वॉर के टाइम के ऊपर हम देखेंगे गांधी जी जो थे उन्होंने ब्रिटिश को सपोर्ट किया था, ब्रिटिश को सपोर्ट किया था क्योंकि उनका मानना था कि ब्रिटिश जो हैं वो हमारे रूलर हैं, तो एज ए रूलर हमें उनकी सपोर्ट करनी चाहिए and in this way we can get cooperation of the British और हमारी समस्याएं जो हैं शॉर्ट आउट हो सकती हैं। और बाद में गांधी जी को इसके लिए मेडल भी जो था वो दिया गया था उनकी सर्विसेज के लिए। आफ्टर that यहाँ पे 1906 में एक और वार होती है, this is the Zulu war जिसे कहा जाता है। तो ये जो जुलू वार होती है ये 1906 में ये वॉर की जाती है। जुलू बेसिकली यहाँ की लोकल पॉपुलेशन थी जो यहाँ की डायमंड माइन में यहाँ पे काम किया करती थी साउथ अफ्रीका के अंदर यहाँ पे। तो अब जुलू जो पॉपुलेशन थी इन्होंने एक यहाँ पे रिवोल्ट कर दिया यहाँ पे नेटल में साउथ अफ्रीका के अंदर, क्योंकि they were demanding their special right, demand कर रहे थे कि ये जो लैंड राइट है वो इनको यहाँ पे दिए जाएं, इनके ऊपर जो हैवी टैक्सेस हैं वो यहाँ पे लगाए जाए, जिसके चलते जो जुलूस और वाइट के बीच में यहाँ पे वॉर जो है वो होती है। इस वॉर के अंदर भी again we will see Gandhi ji British के साथ जो है यहाँ पे हेल्प आउट करते हैं। यहाँ पे एक एम्बुलेंस कॉप बनाई जाती है जिसके अंदर जो इंजर्ड सोल्जर है उनको जो है मेडिकल और हॉस्पिटल फैसिलिटी जो है वो यहाँ पे दी जाती है यहाँ पे, ठीक है। और डच जो होते हैं दे आर बेसिकली जो डेनमार्क के लोग आ जाते हैं, डेनमार्क नीदरलैंड, उनको हम यहाँ पे डच बोलते हैं, ठीक है। तो ये दो वॉर के अंदर गांधी जी ने यहाँ पे अच्छा सपोर्ट और हेल्प जो था वो ब्रिटिश को यहाँ पे दिया। तो इसके बाद हम देखेंगे कि ये बड़ा लंबा स्ट्रगल जो है वो साउथ अफ्रीका का उनका यहाँ पे चला है। बहुत सारे एक्ट भी यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बनाए गए थे, जैसे कि रजिस्ट्रेशन एक्ट बनाया गया कि हर इंडियन को एक आइडेंटिटी कार्ड रखना है जिसके ऊपर उसके फिंगरप्रिंट्स लिए जाते थे, वो हर समय उसके पास होना चाहिए। इसके अगेंस्ट भी यहाँ पे गांधी जी के द्वारा आवाज़ उठाई गई। फिर यहाँ पे जो यहाँ की जो गवर्नमेंट थी उन्होंने कहा कि जो भी यहाँ पे मैरिजेस होती हैं इंडियन एंड ऑल, अगर वो क्रिश्चियन रिचुअल्स के अकॉर्डिंग नहीं होती है तो उनको इनवैलिड कर दिया जाएगा। तो इसके अगेंस्ट में भी गांधी जी ने यहाँ पे एक अच्छा प्रोटेस्ट मूवमेंट यहाँ पे किया था, तो जिसका काफ़ी सक्सेसफुल रिजल्ट भी मिला और गांधी जी और साउथ अफ्रीका के अंदर जो था एक अच्छा नेगोशिएशन भी जो यहाँ पे हुआ और एक अच्छे रिफॉर्म भी यहाँ पे देखे गए। और अपने साउथ अफ्रीका के एक्सपीरियंस को ही बाद में जब गांधी जी 1915 के बाद जब इंडिया में यहाँ पे आते हैं तो उनको यहाँ पे इसमें इम्प्लीमेंट करने में, अपने एक्सपीरियंस को इंडिया में इम्प्लीमेंट करने में उनको काफ़ी बढ़िया यहाँ पे एक जो है वो एक सक्सेस भी जो है वो यहाँ पे मिलती है। तो अब गांधी जी जब 1915 में 1915 में यहाँ पे आते हैं, तो गांधी जी जब यहाँ पे 1915 में आते हैं तो आ, उन गोपाल कृष्ण गोखले के साथ वो अक्सर मिला करते थे और साउथ अफ्रीका में भी गोपाल कृष्ण गोखले जी वहाँ पे जाया करते, तो इनकी मुलाकात काफ़ी लंबे समय से होती रहती थी, जिसके चलते गांधी जी गोपाल कृष्ण गोखले जी के साथ अक्सर जो पॉलिटिकल इशू होते थे उनको डिस्कस और डिबेट किया करते थे। जब 1915 में गांधी जी वापस आते हैं and he again met with Gopal Krishna Gokhale और उनको बताते हैं कि भाई ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारे साथ, अब मैं इंडिया के जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसमें कुछ करना चाहता हूँ। तो तब गोखले जी ने कहा कि पहले first you should take a tour of the country, आप अपना पूरा कंट्री का टूर लीजिए, you should see the north south east west and you go to the villages and meet the people. और सबसे पहले जानिए कि लोगों की प्रॉब्लम क्या है, लोगों की समस्याएं क्या हैं, तभी आप एक राइट डिसीजन ले पाएंगे कि किस तरह से आप इंडिया को और उनके पॉलिटिकल स्ट्रगल और इंडिपेंडेंस में हेल्प जो है यहाँ पे कर सकते हैं। तो इसी चलते जब 1915 में यहाँ पे आते हैं तो गांधी जी इंडिया में सत्याग्रह आश्रम की स्टार्टिंग करते हैं, बिल्कुल सेम पैरामीटर पे जैसे इन्होंने पहले वहाँ पे फिनिक्स फार्म फिर टॉलस्टॉय फार्म की स्टैब्लिशमेंट की है, तो यहाँ पर भी साबरमती में सत्याग्रह आश्रम की स्टार्टिंग जो है वो यहाँ पे की जाती है। और इसके बाद खेड़ा चंपारण सत्याग्रह होते हैं जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे यहाँ पे। और जिस तरह से गांधी जी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है साउथ अफ्रीका के अंदर और इनको इनकी सर्विसेज के लिए केसर हिंद मेडल भी दिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, और जो रविंद्रनाथ टैगोर थे उनके द्वारा इनको एक टाइटल भी दिया गया था, द टाइटल ऑफ बापू जहाँ टाइटल ऑफ बापू एंड महात्मा, ये कई बार क्वेश्चन में पूछा जा चुका है। तो ये जो टाइटल थे ये बापू एंड महात्मा ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा महात्मा गांधी जी को दिए गए थे। इसके बाद कभी महात्मा गांधी जी के ऊपर ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि कौन-कौन से ऐसे थिंकर रहे हैं जिनका महात्मा गांधी जी के लाइफ के ऊपर बहुत इम्पोर्टेंट इन्फ्लुएंस जो है वो वहाँ पे रहा है। तो अगर मैं ऑथर्स की यहाँ पे बात करता हूँ तो यहाँ पे एक अमेरिकन ऑथर आ जाते हैं हेनरी डेविड थोरियो। तो जो महात्मा गांधी जी का सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, आपको याद होगा उनका जब 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट की गई थी डांडी मार्च के मीडियम के साथ, तो वो आइडिया जो सिविल डिसोबीडियंस का जो आइडिया था it was taken from Henry David Thoreau. John Ruskin की बात करें तो अंटो हिज लास्ट, उनकी बुक थी। और इस बुक के अपनी ऑटोबायोग्राफी में भी महात्मा गांधी जी जो लिखते हैं कि अगर मुझे किसी बुक से अगर सबसे ज़्यादा इंस्पायरेशन या प्रेरणा मिली है तो that was a John Ruskin Unto His Love. इस बुक से Mahatma Gandhi ji learn the concept of welfare of all, के जो वेलफेयर है वो सबका होना चाहिए, सबके पास बुनियादी हक होने चाहिए। तो ये जॉन रस्किन्स का एक बहुत इन्फ्लुएंस जो है उनके ऊपर पड़ा है। इमर्सन की बात करते हैं तो he learn the concept of individualism. अब जैसे कि इंडिविजुअलिज्म की बात करते हैं तो इंडिविजुअलिज्म मार्क्स भी बात करता था, इंडिविजुअलिज्म जो है वो लिबरल भी बात करते थे, लेकिन दोनों में एक फ़र्क था। जहाँ पे मार्क्स जो है वो कहते थे कि जो सोसाइटी है, the community is more important than the individual. यहाँ पे तो एक महात्मा गांधी जी का यहाँ पे मानना था कि ना तो हम इंडिविजुअल को किसी कम्युनिटी के लिए सेक्रीफाइस कर सकते हैं, ना ही कम्युनिटी को इंडिविजुअल के लिए सेक्रीफाइस किया जा सकता है। दोनों में एक बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो ये एक बैलेंस इंडिविजुअलिज्म का जो कंसेप्ट था, he learn from Ralph Waldo Emerson. और Tolstoy, he learn the concept of the God of kingdom of God is within you, जहाँ से उन्हें एक ट्रू जिसे जिसे the principle of truth and non violence, ये टॉल्स्टॉय का एक बहुत बड़ा एक उनका इन्फ्लुएंस देखने को मिला। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है स्टूडेंट, तो यहाँ पे आपको एग्जाम में कोई नाम आ सकता है कि किसका कौन सा कंसेप्ट जहाँ किस आइडियोलॉजी को किस थिंकर के द्वारा इन्फ्लुएंस किया गया था। These all thinkers are given here, ठीक है। ये पीडीएफ जो होता है ये आपको हमारे जो O2IAS Academy का ऐप है वहाँ पे आपको अवेलेबल रहता है। तो अगर किसी वजह से आपके नोट्स नहीं भी बन पाते हैं साथ साथ में, तो आप बाद में ये पीडीएफ को चेकआउट करके देख सकते हो, ठीक है जी। Clear up to this concept, ठीक है जी। तो यहाँ तक हम देखते हैं कि ये 1915 की जो स्टार्टिंग होती है, तो this was a little bit information about Mahatma Gandhi. और इसके बाद भी मैंने जो गांधीयन स्टडी के ऊपर मैंने I have made seven to eight videos, तो जिसके अंदर मैंने पूरा गांधीयन फिलॉसफी को जो है उनके जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उनको वन बाय वन मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो अगर आप में से किसी स्टूडेंट ने अभी तक गांधीयन स्टडी को नहीं देखा है तो यहाँ नहीं स्टडी किया है, तो उन वीडियो को फॉलो ऑन करके आप अपना जो गांधीयन स्टडी का सिलेबस है उसको कवर अप कर सकते हैं, ठीक है। और वैसे भी अब आपका एग्ज़ाम जो है वो आ, आ, डेट उसकी जो फिक्स अभी हो गई है, आपका आ, मई मई में अब आई थिंक आपका एग्ज़ाम जो है वो आने वाला है। तो exam is going very near. लेकिन अच्छी बात यह है कि आपके एग्ज़ाम से आने से पहले by the end of this March आपका जो पूरा सिलेबस है वो यहाँ पे कवर हो जाएगा। तो आपके पास एक अच्छा एक मंथ जो है वो मिल जाएगा, अप्रैल का जैसे मंथ है, आप अच्छा रिवीजन कर सकते हैं। तो इसलिए अपने जितना भी टाइम आपको आगे मिलता है उसे अपना बहुत बढ़िया रिवीजन के लिए यूज़ कीजिए और साथ में कोशिश कीजिए कि जितना ज़्यादा आप जो टेस्ट हैं वो अटेम्प्ट कर सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट मंथ में जब आपका रिवीजन हो जाता है तो आप जितने ज़्यादा टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं वो उतना ही बेहतर होगा, क्योंकि टेस्ट अटेम्प्ट करने से आपको बहुत पता चल जाता है कि मुझे किस तरह से पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए, मुझे कौन से क्वेश्चन हैं जो मुझे अभी भी मेरे गलत हो रहे हैं, कौन सा सब्जेक्ट मेरा अभी वीक चल रहा है। तो इसलिए इससे पहले कि आपको जो जो एनटी का एग्ज़ाम आपको टेस्ट करे उससे पहले आप अपने आप को एक बार टेस्ट ज़रूर कर लें कि कहाँ पे आपके अभी वीकर एरिया चल रहे हैं और कैसे आपको वहाँ पे कवर अप करने की ज़रूरत है। और ये टेस्ट सीरीज़ भी आपको वहाँ पे एक अवेलेबल अभी पड़ी अवेलेबल है, तो जिसके अंदर आपको कंप्लीट गांधीयन स्टडी और सारा सिलेबस का टेस्ट सीरीज़ भी आपको मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको आगे जाके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट जो है वो आगे कर सकती है। सो, इसके बाद हम 1915 की अगर हम बात करते हैं तो अब हमारा सेकंड फेज यहाँ पे स्टार्ट होगा। इस फेज़ को ज़्यादातर हम गांधीयन फेज़ के साथ जो हैं वो अटैच करके यहाँ पे देखते हैं और गांधीयन फेज़ मीन टू से कि इसके बाद जितनी भी नेशनल पॉलिटिक्स हम देखेंगे तो गांधी जी का उनके ऊपर काफ़ी इन्फ्लुएंस जो है वो यहाँ पे रहा है। और जैसा मैंने बताया इस पूरी जर्नी में जब उनकी जर्नी यहाँ पे जो स्टार्ट होती है तो स्टार्टिंग में उनको पॉलिटिकल एडवाइज़र जो उनके जो पॉलिटिकल गुरु जो होते हैं वो गोपाल कृष्ण गोखले होते हैं, जो उनको यहाँ पे इस पूरी मूवमेंट में गाइड करते हैं। गांधी जी का जो पहला स्टेप हम यहाँ पे देखेंगे जिसके अंदर वो गांधी जी यहाँ पे एक इंडियन नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेशन करते हैं, it was the Champaran Satyagraha जो यहाँ पे आता है 1917 के अंदर। यहाँ पे चंपारण बिहार का एक एरिया यहाँ पे हुआ करता है, डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे, और यहाँ पे इंडिगो की खेती की जाती थी। इंडिगो मतलब यहाँ पे नील जैसे होता है, तो इंडिगो की खेती की जाती थी। और ये जो इंडिगो की खेती होती थी ये ब्रिटिश प्लांटर के द्वारा बड़ा फोर्सिबली की जाती थी। एक यहाँ पे ये जितना भी आ, आपको आ, इंडिगो की आ, खेती के लिए जो प्लांटर होते थे यहाँ पे, ठीक है, वो फोर्सिबली करते थे कि भाई एक एग्रीमेंट साइन किया जाता था कि थ्री ट्वेंटियथ पार्ट के ऊपर जो है अपनी जो भी आपकी लैंड है उसका थ्री ट्वेंटियथ पार्ट जो है आप इंडिगो की खेती वहाँ पे करोगे ही करोगे। अब इंडिगो की जो खेती की जाती थी नील की, ये बहुत कॉस्टली हुआ करती थी। इसके अंदर बहुत ज़्यादा इनपुट कॉस्ट जो थी वो यहाँ पे इन्वॉल्व जो थी वहाँ पे हुआ करती थी और इसके अंदर बहुत सारा फर्टिलाइज़र और सीड का जो यूज़ किया जाता था, तो इनपुट कॉस्ट बहुत ज़्यादा थी। लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे कि जिस समय ये पूरा in the end of the nineteen century में हम यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो जर्मन होते हैं वो सिंथेटिक डाई का इन्वेंशन कर देते हैं। तो with the rise of synthetic dye, तो ये जो ऑर्गेनिक डाई होती है इंडिगो की डिमांड काफ़ी कम हो जाती है। तो अब जो इंडिगो की किसान खेती कर रहा था, एक तो आप ज़बरदस्ती उसके साथ जो थे खेती करवा रहे थे, ठीक है, एक तो ज़बरदस्ती खेती करवा रहे थे, खेती करवाने के बाद दूसरा आप क्या कह रहे थे कि भाई हम आपको प्राइसेस भी ज़्यादा नहीं दे सकते हैं, जब क्योंकि जैसा मैंने बताया कि इसकी जो इनपुट कॉस्ट थी वो बहुत ज़्यादा होती थी, तो एक्सपेंडिचर बहुत होता था किसान का, लेकिन उसको जो तय कीमत थी वो सही नहीं मिलती थी, वो कीमत सही नहीं मिलती थी और इसके ऊपर लैंड रेवेन्यू की डिमांड बहुत ज़्यादा की जाती। इसके कारण जो चंपारण के किसान थे they were very fed up with this particular system here. तो वो इसके अगेंस्ट में एक पूरा जो ऑर्गेनाइज स्ट्रगल जो था वो यहाँ पे अब कर रहे थे। अब ऐसे में हम यहाँ पे देखेंगे कि इस पूरे सिस्टम के अगेंस्ट में यहाँ पे एक पर्सन होते हैं, इनका नाम होता है गणेश विद्यार्थी। ठीक है, आपने ये तो सुना होगा कि राजकुमार शुक्ला जी जाके उनको कन्विंस करते हैं कि भाई आप चंपारण में आइए और वहाँ पे आके आप इनको जो हैं गांधी जी को कन्विंस करते हैं कि अभी आप चंपारण में जाके जो किसानों की बात को थोड़ा वहाँ पे हेल्प कीजिए वहाँ पे। लेकिन राजकुमार शुक्ला को कौन एडवाइस करता है कि आप जाएं और गांधी जी से जाके मिलें और वो आपको हेल्प आउट करेंगे, वो होते हैं गणेश विद्यार्थी। तो गणेश विद्यार्थी बोलते हैं राजकुमार शुक्ला को कि मैंने गांधी जी के बारे में सुना है, उनके साउथ अफ्रीका के अंदर जो उनके द्वारा काम किया गया था उसके बारे में मुझे पता है। तो उसके चलते गणेश विद्यार्थी जी कहते हैं कि आप एक बार जाके गांधी जी को मिलिए जहाँ पे। तो तब राजकुमार शुक्ला और उनके साथ संत रौत जो होते हैं ये गांधी जी को मिलते हैं, उनको कन्विंस करते हैं कि भाई आप जाएं और चंपारण में जाके वहाँ पे हमारी हेल्प आउट करें। पहले तो गांधी जी मना कर देते हैं, गांधी जी कहते हैं कि भाई नहीं, मैं अभी नहीं आ सकता क्योंकि I am going for the tour of the country, तो पूरा टूर मैं निकाल रहा हूँ, तो अभी मैं आपकी हेल्प नहीं करता। लेकिन बाद में कन्विंसिंग करने के ऊपर गांधी जी मान जाते हैं और 10 अप्रैल 1917 को ये यहाँ पे चंपारण में आते हैं। चंपारण के टाइम पे ऊपर ये संत रौत का जो विलेज होता है अमोलवा, अमोलवा विलेज में उनके घर पे ये स्टे करते हैं। और यहाँ पे गांधी जी अकेले नहीं आते, उनके साथ एक प्रॉपर उनकी एक लीगल टीम भी आती है, जिसके अंदर ब्रज किशोर प्रसाद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे पहले प्रेसिडेंट भी बनते हैं आगे जाके, अनुग्रह नारायण सिन्हा, नाम राम नवामी प्रसाद और जेबी कृपलानी। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने इसलिए बता रहा हूँ कि देखिए चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ तो ये क्वेश्चन तो आपसे पूछा नहीं जाएगा ना, तो ये तो बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है, तो I don't expect कि इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो हो सकता है कि इसके अंदर आपको थोड़ा डीप क्वेश्चन पूछा जाए कि जब गांधी जी जैसे ये क्वेश्चन बनता है कि भाई उनको कन्विंस किसने किया, राजकुमार शुक्ला ने किया, तो राजकुमार शुक्ला को वहां पे जाने के लिए किसने एडवाइस किया, तो वो गणेश विद्यार्थी थे जिन्होंने किया। ठीक है, तो ये एक अच्छा पार्ट बन जाता है। दूसरा हमारा यहाँ पे टॉपिक क्या बनता है कि भाई यहाँ पे ये जो ब्रज किशोर प्रसाद और ये सारे लोग यहाँ पे गांधी जी के साथ साथ कौन कौन गया, तो इनमें हम देखेंगे दो नाम तो बड़े प्रोमिनेंट आ जाते हैं जो हमारे पॉलिटिकल सर्कल में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट रहते हैं, एक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरा यहाँ पे जे बी कृपलानी आ जाते हैं, ठीक है। तो ये हमें नाम जो है वो यहाँ पे पता होना चाहिए। अब गांधी जी जब यहाँ पे चंपारण में जहाँ जहाँ पे जाते हैं तो पहले तो ब्रिटिश उनको बोलते हैं कि आप डिस्ट्रिक्ट छोड़ के वापस चले जाइए, तो गांधी जी बोलते हैं कि भाई अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे ब्रिटिश रूल में एक इंडियन एक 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 स्टेट से दूसरी स्टेट में नहीं आ सकता है तो इलीगल है, तो फिर आप मुझे अरेस्ट करके जेल में डाल दीजिए। अदरवाइज अगर आपका कोई ऐसा लॉ नहीं है then how you can say that I should leave the district. तो तब गवर्नमेंट को अल्टीमेटली कन्विंस होना पड़ा, एक कमेटी बनाई गई यहाँ पे चंपारण के इंडिगो प्लांटेशन के लिए। उस कमेटी के जो मेंबर थे महात्मा गांधी भी उसके अंदर बने, उसके अंदर दो तीन ब्रिटिश ऑफिसर भी थे जो मेंबर उसके अंदर जो थे वो बनाए गए थे यहाँ पे। तो उस कमेटी के अंदर फिर गांधी जी की जो डिमांड थी, जैसे लैंड रेवेन्यू की डिमांड थी वो 50 परसेंट राइज किया जो था उसको रिड्यूस किया गया 25 परसेंट, और बाकी का भी जो डिमांड थी किसानों की वो यहाँ पे गांधी जी के द्वारा जो थी उनको पूरी की। यानी कि जो चंपारण सत्याग्रह था ये काफ़ी सक्सेसफुल यहाँ पे रहा। और ये इसका एक, एक इसका अगर हम इम्पोर्टेंस इसकी ये भी देखते हैं कि इसके बाद जो पीजेंट था, जो पीजेंट्स था वो मास मूवमेंट के साथ अटैच हो गया। इसका एक सिग्निफिकेंस ये भी था, इट वाज नॉट ओनली कि ये चंपारण तक ही सीमित रहा, इसके बाद किसान हमारे नेशनल मूवमेंट का हिस्सा भी बना। और आगे जाके जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की जो स्टार्टिंग होती है तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के टाइम पे हम देखेंगे कि उसके अंदर किसान जो था वो एक बहुत मेजर पार्टिसिपेशन जो था उस मूवमेंट में रहा है। तो उसके अंदर चंपारण जी, अब चंपारण के मीडियम से गांधी जी एक मेजर किसानी नेता जिसे हम कह सकते हैं वो यहाँ पे निकल के आते हैं। अब किसान के साथ साथ यहाँ पे दूसरी जो इशू आता है वो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक यहाँ पे आती है गुजरात के अंदर, यहाँ पे 1918 के अंदर। अब ये प्रॉब्लम होती है अहमदाबाद के अंदर जो मिल ऑनर होते हैं और जो वर्कर होते हैं उनमें कन्फ्लिक्ट होती है। प्रॉब्लम किसको लेके होती है? प्लेग बोनस को लेके, ठीक है। क्योंकि पहले जब यहाँ पे प्लेग फैला था अगस्त 1917 और जनवरी 1918 के बीच के अंदर, तो ताकि जो लोग हैं वो जो वर्कर हैं वो फैक्ट्रियाँ छोड़ के वापस ना चला जाए, नुकसान वहाँ पे ना हो जाए, तो इसके लिए उनको एक स्पेशल प्लेग बोनस दिया जाता था ताकि वर्कर जो है वो यहाँ पे रहे और इंडस्ट्री में जहाँ पे काम करे। क्योंकि अगर वर्कर सारे के सारा अपने स्टेट्स में चला गया तो फिर बहुत बड़ा नुकसान, तो इसलिए उन्हें प्लेग बोनस जो है वो दिया जाता था। और ये जो उनकी नॉर्मल वे वेज होती थी उसके ज़्यादा जो था उनको पैसा जो था यहाँ पे दिया जाता था और इट वाज अप्रॉक्सीमेटली 80 परसेंट। लेकिन जब प्लेग जब इसको ख़त्म हो गया तो ये जो मिल ऑनर थे उन्होंने जो प्लेग बोनस था उसको विड्रॉ कर लिया। तो जब विड्रॉ यहाँ पे किया गया तो तब यहाँ पे जो वर्कर थे वो कहते चलो ठीक है, अगर आपने हमारा जो बोनस है अगर आपने वो यहाँ पे ले लिया है तो आप हमारी वेज में इंक्रीज कीजिए, कम से कम 50% वेज आपको हमारी इंक्रीज करनी होगी। अब वर्कर कह रहे थे कि हमारी 50% वेज इंक्रीज होनी चाहिए, जो मिल ऑनर थे वो कह रहे थे हम 50 तो नहीं करेंगे, हम 20% इंक्रीज करेंगे। तो तब यहाँ पे कन्फ्लिक्ट होती है। यहाँ पे एक पारसी वुमेन का रोल भी आता है, जो यहाँ पे साराभाई नाम के एक पारसी वुमेन भी आती हैं, वो भी गांधी जी के साथ जो हैं इस नेगोशिएशन के पार्ट यहाँ पे बनती हैं। तो गांधी जी इसके अंदर पार्टिसिपेशन करते हैं। गांधी जी जो है मिल ओनर को कहते हैं कि भाई ठीक है, जो किसानों के जो वर्कर की डिमांड है वो जेन्युइन है, आपको उनके लिए उनकी डिमांड सुननी चाहिए, काम करना चाहिए उसके ऊपर। तो वर्कर जब मन, जब मिल ओनर मना कर देते हैं तो तब गांधी जी जो हैं वो कहते हैं कि वर्कर को कि आप स्ट्राइक कर दीजिए, you should go for the strike. तो यहाँ पे स्ट्राइक के चलते मिल ओनर जो हैं वो थोड़ा कंप्रोमाइज पोजीशन में आ जाते हैं। तो तब एक मिडिल पाथ यहाँ पे लिया जाता है, ना तो 20 ना 50, 35% इंक्रीज जो है वो यहाँ पे आ जाता है कि 35% इंक्रीज जो है वर्कर की जो सैलरी है उसमें कर दिया जाएगा, वेजेस में कर दिया जाएगा। तो इस तरह से अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के अंदर पहले किसान उसके बाद वर्कर, दोनों ही ग्रुप में गांधी जी एक बहुत प्रोमिनेंट लीडर जो हैं जो हैं वो यहाँ पे राइज होके यहाँ पे आते हैं, ठीक है। और this was the name of that women. कई बार ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि अनुसुईया बेन साराभाई, ठीक है, ये कुछ समय बहुत रिच मिल ऑनर थे, उनकी सिस्टर थी, तो उनका भी इसके अंदर काफ़ी रोल रहा था, जिसके अंदर उन्होंने गांधी जी और वर्कर की डिमांड को सपोर्ट भी यहाँ पे किया था। तो ये यहाँ पे आ जाता है, 35% इंक्रीज जो है वो यहाँ पे दिया जाता है। इसके बाद थर्ड आता है खेड़ा सत्याग्रह, ठीक है। खेड़ा सत्याग्रह बेसिकली ये गुजरात का एक डिस्ट्रिक्ट था, यहाँ पे कॉटन वगैरह ये फसल हुआ करती थी और बारिश ना पड़ने की वजह से, सूखा पड़ने से फसल यहाँ पे नहीं हो रही थी। इसके कारण किसान जो थे वो यहाँ पे कह रहे थे कि हमें जो है वो ये जो फसल जो है वो नहीं हुई है तो हम यहाँ पे लैंड रेवेन्यू कहाँ से पे करें। तो तब गांधी जी ने यहाँ पे आ, किसानों को कहा कि अगर आपकी फसल नहीं हुई है तो आप अपनी जो लैंड रेवेन्यू है वो आप पे मत कीजिए और ये ब्रिटिश को जो है ये ये डिमांड जो है पूरी करनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि भाई हम तो लैंड रेवेन्यू माफ़ नहीं करेंगे, अब हमारी वजह हम बारिश नहीं हुई है तो हमारी इसमें क्या गलती है, हमने तो बारिश को नहीं रोका ना, तो हम तो अपना लैंड रेवेन्यू पूरा लेंगे। तो तब यहाँ पे हम देखेंगे गांधी जी के द्वारा इस खेदा सत्याग्रह को जब स्टार्ट किया गया तो यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल वल्लभ भाई पटेल एक मेजर लीडर निकल के यहाँ पे आते हैं खेदा मूवमेंट के टाइम के ऊपर और गांधी जी के एक मेजर फॉलोअर भी यहाँ पे बनते हैं। तो अब बाद में जाके जब ये खेदा सत्याग्रह यहाँ पे किया जाता है तो ब्रिटिश को अल्टीमेटली कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है गांधी जी के साथ, और कंप्रोमाइज़ होता है कि जहाँ जहाँ पे फसल खराब हुई है वहाँ पे लैंड रेवेन्यू नहीं लिया जाएगा, लेकिन जहाँ पे फसल जो है पूरी हुई है, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है इस तरह का, तो वहाँ पे जो लोग हैं वो अपना किसान है वो अपना लैंड रेवेन्यू पे करेगा यहाँ पे। तो ये तीन जो हमारे पहले स्ट्रगल आते हैं यहाँ पे, पहले हमारा चंपारण, फिर उसके बाद अहमदाबाद, फिर तीसरा खेड़ा। तो ये तीनों ही एक जो है बड़े एक के बाद एक जो है वो स्ट्रगल यहाँ पे गांधी जी के द्वारा किए जाते हैं, जिसका हमारा आगे आके जैसे खिलाफत मूवमेंट आती है, जहाँ इसके बाद जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आती है, उसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो इफेक्ट है वो इसके द्वारा वहाँ पे डलता है। ठीक है जी, clear up to this point. Okay, Puneet Sharma, जो आपके जो करंट अफेयर हैं वो अप्रॉक्सीमेटली जैसे आपका मई में एग्ज़ाम होने जा रहा है, तो आप last year last year मई जून ऑनवर्ड के बाद जो है अपने करंट अफेयर को जरूर स्टडी कीजिए, ठीक है। इसके बाद इसी टाइम के ऊपर जो मैंने यहाँ पे हमने गांधी जी के बारे में अभी बात कर रहे थे, इसी टाइम के ऊपर एक और भी मेजर इवेंट होती है जहाँ पे हिंदूज एंड खास करके कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो है, जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो है वो बहुत एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे आ जाती है और इनके जो डिफरेंस है वो भी शॉर्ट आउट किए जाते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट आता है आ, लखनऊ का 1916 का सेशन, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो भी आप कांग्रेस के इम्पोर्टेंट सेशन यहाँ पे रहेंगे उनको हम वन बाय वन जो है वो आ, मैं आपको बताता जाऊंगा कि कहाँ कौन सा सेशन कहाँ पे हुआ था, कौन उसका प्रेसिडेंट था यहाँ पे। तो लखनऊ सेशन जो था 1916 में हुआ था और अंबिका चरण मजूमदार, ठीक है, अंबिका चरण मजूमदार जो थे वो इसके प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे यहाँ पे। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, देखिए सबसे पहले तो हम यहाँ पे देखेंगे कि जो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट जो जो पिछले बड़े लंबे समय से जो इनके अंदर एक कन्फ्लिक्ट चल रहा था 1905 और 1907 में जो सूरत का स्प्लिट होता है, तो सूरत के स्प्लिट के बाद हम देखेंगे वैसे भी कांग्रेस जो थी वो किसी एक्टिव पॉलिटिकल मूवमेंट में इन्वॉल्व नहीं रही थी, जो मॉडरेट थे एक्सट्रीमिस्ट थे वो एक अलग अलग हो चुके थे। लेकिन लखनऊ सेशन के चलते और ख़ास करके मिसेस एनी बीसेंट जो था उनका भी काफ़ी रोल रहा कि ये मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट सेक्शन जो था इसको यूनाइट किया गया, कॉमन प्लेटफॉर्म पे भी लाया गया। और इनके कॉमन प्लेटफॉर्म के पीछे सिर्फ ये नहीं था कि जो एक एनी बीसेंट था उनका यहाँ पे एफर्ट था, यहाँ पे था, एक एक्सट्रीमिस्ट के अंदर भी एक चेंज ऑफ आइडियोलॉजी जो था वो यहाँ पे आ चुका था, ठीक है, ठीक है। ये ज़्यादातर सुशील यहाँ पे कॉटन वगैरह का होता था खेदा के अंदर, तो कॉटन यहाँ पे उसके लिए ये ज़्यादा आप देखें गुजरात में कॉटन की फसल ज़्यादा हुआ करती थी।
शेफाली जी अभी तो पहले हम ये ख़त्म कर लें, तो उसके बाद फिर हम आगे जाके आपका जो एच का है उसका पार्ट देखेंगे, ठीक है। तो अब इस टाइम के ऊपर अब जो बाल गंगाधर तिलक थे वो पहले उनको जेल हो हो रखा था, उनको हेल्थ ग्राउंड पे पहले छोड़ दिया गया था। तो अब बाल गंगाधर तिलक की आइडियोलॉजी भी चेंज हो चुकी थी। अब पहले वो जैसे रेवोल्यूशनरी मीन्स की सपोर्ट कर रहे थे, अब उन्होंने बोला कि नहीं सेल्फ रूल तो चाहिए but it should be rule within the rule, यानी कि हमें ब्रिटिश रूल को नहीं ख़त्म करना है, हमें सेल्फ रूल चाहिए और वो भी हमें पीसफुल और कॉन्स्टिट्यूशनल मीन से चाहिए। और यही तो उनकी मेजर डिवीज़न का कारण था यहाँ पे, क्योंकि मॉडरेट कहते थे हमें भी सेल्फ रूल चाहिए बट कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स के साथ चाहिए, एक्सट्रीमिस्ट कहते थे सेल्फ रूल चाहिए, you should go public and mass protest होना चाहिए। यही इनका कन्फ्लिक्ट का कारण था। तो तिलक की भी अब आइडियोलॉजी काफ़ी चेंज हो चुकी, इसके कारण कंप्रोमाइज़ थोड़ा आसान हो गया। एनी बीसेंट ने भी यहाँ पे कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाने की यहाँ पे कोशिश किया, होम रूल लीग का भी रोल यहाँ पे रहा। तो ये पहला हम इसका सिग्निफिकेंस देखते हैं लखनऊ पैक्ट का। दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में भी यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। और क्योंकि मुस्लिम लीग भी पहले जिस तरह से 1911 में बंगाल की पार्टीशन को ख़त्म कर दिया जाता है, जो कैपिटल है इंडिया की उसे कैलकाटा से दिल्ली चेंज कर दिया जाता है, और जिस तरह से इटली और बाल्कन वॉर में जिस तरह से ब्रिटिश जो हैं वो इटली को सपोर्ट करते हैं और टर्की को नहीं करते हैं, खलीफा को सपोर्ट नहीं करते हैं, तो ये सारे इंसिडेंट जो होते हैं। और फोर्थ अगर हम देखते हैं तो 1914 में जो यहाँ पे जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होती है तो टर्की जो होता है वो जो अलाइड फोर्सेस होती हैं Britain and all this people, तो इनके अगेंस्ट लड़ रहा होता है। He was in the German camp यहाँ पे। तो खलीफा भी जो था वो इंग्लैंड के अगेंस्ट यहाँ पे बैटल लड़ रहे थे सेकंड फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर। तो ये तीन चार मेजर रीजन थे जिसकी वजह से जो मेन स्ट्रीम मुस्लिम लीग जो थी, जो पहले प्रो ब्रिटिश रूल को सपोर्ट करती थी, now it got disillusion with the British rule. तो इन्होंने भी यहाँ पे अब सपोर्ट करना शुरू कर दिया कि भाई ठीक है, we should go for independence यहाँ पे। तो इसके लिए इनको कॉम्प्रोमाइज़ किया गया। But there was one condition यहाँ पे रखी गई थी मुस्लिम लीग के द्वारा भी कि भाई किसी भी कंडीशन में हम जो हैं, जो सेपरेट इलेक्टोरेट है उसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो जिसको कांग्रेस ने भी एक्सेप्ट कर लिया कि चलो ठीक है, आप अपना सेपरेट रखिए, but we should have a united fight here. तो ये लखनऊ सेशन दो मेजर इवेंट के लिए यहाँ पे मशहूर यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। अब इसके दूसरी तरफ जब ये वॉर स्टार्ट हुई थी तो नेचुरली जो उस समय 1916 का टाइम अगर हम देखते हैं, जिस तरह से होम रूल लीग जो थी ये सेल्फ रूल की डिमांड कर रही थी, तो इंडियन और इंडियन मासेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी कि भाई वो इस फ्रीडम स्ट्रगल का जो था हिस्सा यहाँ पे आके बने। तो तब जो गवर्नमेंट थी उन्होंने बोला कि जैसे ही थोड़ा वॉर की सिचुएशन ठीक होगी, हालात ठीक होंगे, तो हम आपको सेल्फ रूल जैसा प्रोवाइड जो है ऐसी कंडीशन हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो तब एक अगस्त ऑफर यहाँ पे दिया गया था, यहाँ पे जिसे हम एक मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट यहाँ पे कहते हैं, मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, ठीक है। तो ये एक रिपोर्ट इनके द्वारा दी गई थी और ये जो रिफॉर्म रिपोर्ट दी गई थी तो बेसिकली ये 1909 का पहले एक्ट आता था, तो 10-10 साल के बाद एक्ट लाया जाना था ताकि 10 साल के बाद जो पहले वाला एक्ट है उसको रिव्यू किया जाए, जो शॉर्टकमिंग्स हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं उसके ऊपर वर्कआउट किया जाएगा और उसके बाद जो है जो नेक्स्ट जो है वो हम उसको जो है डिस्कस ताकि नेक्स्ट एक्ट जो है वो थोड़ा बेटर लाया जा सके। तो तब यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जो मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट था, इसी की रिपोर्ट के ऊपर 1919 का एक्ट पास किया गया था। और 1919 के एक्ट की मेजर प्रोविज़न जो थी वो यहाँ पे कौन-कौन सी थी? तो मेजर प्रोविज़न के अंदर क्या किया गया, सबसे पहले dyarchy was introduce in the provinces, ठीक है, ये पॉइंट थोड़ा सा बड़ा इंपॉर्टेंट है। डायआर्ची इंट्रोड्यूस किया गया। अब इसको, अब इंडियन क्या डिमांड कर रहे थे? इंडियन डिमांड कर रहे थे कि भाई हमको सेल्फ रूल दे दो। ब्रिटिशर ने कहा कि चलो ठीक है, सेल्फ रूल का मतलब ये हो गया कि आप अपने लिए कोई लॉ बनाना चाहते हैं, आप अपने तरीके से लॉ मेकिंग करना चाहते हैं, तो ठीक है, हम प्रोविंसेस लेवल पे, जैसे आजकल हम प्रोविंसेस को जैसे कंपेयर कर रही है जैसे हमारी आज की स्टेट्स हों, तो इन्होंने क्या बोला कि हम जो स्टेट का लेजिस्लेचर है, जो प्रोविंसेस का लेजिस्लेचर है, हम उनको कुछ सब्जेक्ट ट्रांसफ़र कर देंगे, यानी कि लेजिस्लेचर को कुछ सब्जेक्ट ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, जैसे एजुकेशन हो गया, जहाँ हेल्थ हो गई, जहाँ इस तरह के कुछ जो सब्जेक्ट हैं वो स्टेट प्रोविंस लेजिस्लेचर को दे दिए जाएंगे, आप उसके ऊपर जो भी लॉ बनाना चाहते हैं वो अपना बना दीजिए। बाकी के जो सब्जेक्ट होंगे वो रिजर्व कैटेगरी में रहेंगे, यानी कि जो प्रोविंस का गवर्नर होगा उसके द्वारा उसकी परमिशन के साथ ही लॉ मेकिंग जो है की जा सकती है। तो प्रोविंसेस को अंदर इन्होंने यहाँ पे दो तरह के इन्होंने लॉ मेकिंग जो थी वो यहाँ पे कर दी गई, ठीक है। एक तो इन्होंने ये बोल दिया गया कि प्रोविंसेस को कुछ सब्जेक्ट के अंदर हम आपको इंडिपेंडेंस चलो दे रहे हैं, आप अपने लॉ जो है वो यहाँ पे खुद बनाइए, लेकिन ये इंडिपेंडेंस भी सिर्फ नाम की थी। एक्चुअल में तो ये था कि अगर लेजिस्लेचर किसी सब्जेक्ट के ऊपर अपना इंडिपेंडेंट लॉ बना भी लेती थी, फिर भी जो स्टेट, जो प्रोविंस का गवर्नर होता था, जब तक कि वो उस बिल को पास नहीं करता था with the permission of governor general of India, उसको एक्चुअल में रियल एक्ट में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता था। तो ये वो सेल्फ रूल था, वो सिर्फ जो सिर्फ पेपर में था, ग्राउंड में ये कभी कहीं पर जो था नजर नहीं आ रहा था। तो सेल्फ रूल की जगह पे Dyarchy and the provinces level पे इंट्रोड्यूस कर दिया गया। कहते चलो ठीक है जी, देखो हमने आपको लॉ मेकिंग का फ्रीडम दे दिया, अपने लॉ बनाइए यहाँ पे, लेकिन ऊपर से डंडा अपने पास रखा हुआ था कि भाई अगर लॉ हमको ठीक लगेगा तो पास करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो देखने के लिए सेल्फ रूल है, लेकिन अगर आप उसकी स्पिरिट देखेंगे तो वहाँ पे तो अगेन ब्रिटिश का डोमिनेशन है। फिर इन्होंने कहा कि जो जो लेजिस्लेचर है, जैसे आज की हमारी जो पार्लियामेंट है उसके दो हाउसेज हैं, बाई कैमरल है, लोकसभा है, राज्यसभा है। तो इन्होंने कहा कि भाई जो लेजिस्लेचर है उसको बाई कैमरल किया जाएगा। तो आज की जो हमारी पार्लियामेंट का अगर आप ओरिजिन देखते हैं, टू हाउसेज ओरिजिन आप देखेंगे तो 1919 का एक्ट आ जाता है, क्योंकि इसी के टाइम के ऊपर दो हाउसेज बनाए गए थे। लेकिन ये इन्होंने सिर्फ इन्होंने सिर्फ पेपर में लिख दिया कि पार्लियामेंट के दो हाउसेज होंगे, लेकिन ये दूसरा हाउस जो था, अपर हाउस जो था, ये 1935 में बनाया गया। दूसरी तरफ जिस तरह से 1909 के अंदर जो मुस्लिम्स थे उनको सेपरेट इलेक्टोरेट दिया हुआ था, तो इन्होंने क्या बोला कि थोड़ा और डिवाइड एंड रूल खेलते हैं तो इन कम्युनिटी को बिल्कुल ही अलग अलग कर देते हैं। तो ये जो आ, ये जो सेपरेट इलेक्टोरेट था, इन्होंने इसको Sikh, Christian and Anglo Indian तीन और कम्युनिटी को इन्होंने एक्सटेंड कर दिया कि भाई आपको भी सेपरेट इलेक्टोरेट यहाँ पे दिया जाता है। तो इससे थोड़ा डिवाइड एंड रूल पॉलिसी और यहाँ पे खेलना शुरू कर दिया गया। और उधर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो थे, इन जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था उसके बाद ही इंडिया में एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अपॉइंट कर दिया गए थे। ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होते थे ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर होते थे, एक कैबिनेट रैंक के मिनिस्टर होते थे। तो इंडियन जो थे वो बड़े लंबे समय से डिमांड कर रहे थे कि भाई आपके जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर हैं, वहाँ के कैबिनेट मिनिस्टर हैं, तो उनकी जो सैलरी या जो भी पे है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट को पे करना चाहिए, वो पार्लियामेंट की ड्यूटी वहाँ पे कर रहे हैं, तो why his salary and all the office expenses you are paying out of the British revenue. तो ब्रिटिश ने कहा चलो ठीक है, बड़े लंबे समय से डिमांड चल रही थी यहाँ पे, चलो कहते कोई बात नहीं है, सेक्रेटरी जो है वो हम यहाँ पे उसको सैलरी हम खुद पे कर दिया करेंगे। लेकिन जो मेजर डिमांड थी, जो नेशनलिस्ट की मेजर डिमांड थी सेल्फ गवर्नमेंट, वो तो अभी भी पूरी नहीं हुई, उसके ऊपर तो अभी भी कोई काम नहीं हुआ। और अब यहाँ पे गवर्नमेंट डिमांड कर, जो नेशनलिस्ट थे दे वर डिमांडिंग, क्या डिमांड कर रहे थे कि भाई we should be given self rule, ठीक है। मिला क्या, रॉयलेट एक्ट, कि पहले तो हम तुमसे पूछते थे कि भाई तुमने क्या क्राइम किया, तुम्हारा क्या क्राइम है, उसके बाद सजा देते थे। अब तो हम तुम्हें उठा के जेल में दो साल के लिए रख लेंगे और दो साल के बाद पूछेंगे कि हाँ भाई बता तेरा क्राइम क्या था। तो it was a great resentment. अब इसके लिए हम देखेंगे ये जलियांवाले बाग का जो इंसिडेंट होता है ये तो एक टर्निंग पॉइंट आ जाता है इंडियन हिस्ट्री के अंदर। यहाँ पे तो चाहे कोई मॉडरेट था, चाहे वो एक एक्सट्रीमिस्ट था, जो उनकी एक विजन थी कि भाई ठीक है ब्रिटिश जो हैं देर सवेर कभी ना कभी तो हमारी प्रॉब्लम को समझेंगे, they they are justice loving people and all, वो सारा शटर हो गया। महात्मा गांधी जी को भी जो लगता था कि हाँ ब्रिटिश जो हैं दे आर गुड पीपल, तो जिस तरह से इन इनोसेंट लोगों को मारा गया यहाँ पे, they become he become surprise. Jallianwala Bagh ने मतलब कि झंझोड़ के रख दिया कि, कि यार किस how you can do it ना, बेचारे लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं और आप गोली चला के मार दिया उनको, उनका कसूर क्या था यहाँ पे। तो जलियांवाले बाग ने सिर्फ पंजाब में नहीं, इसने पूरी मतलब पूरा जो नेशनल हमारी जो मूवमेंट थी उसको एक अलग ही रंग जो था वो यहाँ पे दे दिया गया। ठीक है, अब ये हुआ क्यों, ये जलियांवाले बाग का इंसिडेंट क्यों हुआ? देखिए 1915 के बाद जैसे हम कल हम डिस्कस कर रहे थे जिस तरह से गदर पार्टी जो बनाई गई थी, तो गदर पार्टी के चलते बहुत सारी जो नेशनलिस्ट थे they came to India to have a revolutionary movement. तो इन रेवोल्यूशनरी मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए तो गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई। इस कमेटी को हेड किया था सर सिडनी रॉयलेट ने कि ये जो एंटी जो हमारी चल रहे हैं मिलिटेंट मूवमेंट जो चल रही हैं ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में, उनको कैसे रोका जा सकता है। इन्हीं की रिपोर्ट के ऊपर ही ये एक्ट जो था, रॉयलेट एक्ट जो था, इसलिए इसे रॉयलेट एक्ट कहा जाता है क्योंकि सिडनी रॉयलेट इसको हेड कर रहे थे यहाँ पे। तो इसी रॉयलेट एक्ट की रॉयलेट एक्ट को 19 मार्च 1919 में यहाँ पे पास कर दिया गया। जब इसको मास पास किया गया तो it was a basically call a black act, क्योंकि इस एक्ट के नीचे जो थोड़ी बहुत जो थोड़ी बहुत लिबर्टी, जैसे the writ of habeas corpus, habeas corpus का हम अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं तो हैबिस कॉर्पस आप फंडामेंटल राइट के ऊपर पढ़ते हैं। जब आप आर्टिकल 32 पढ़ते हैं तो उसके नीचे आप पांच तरह के रिट पढ़ते हैं, तो उसमें पहली रिट आपकी हैबिस कॉर्पस आती है। Habeas corpus is the basis, the foundation of your of a person civil liberty, जहाँ पे जब तक पर्सन ने कोई लॉ वायलेट नहीं किया है उसको किसी भी पुलिस कस्टडी या जेल में नहीं रखा जा सकता है। तो तब हम यहाँ पे देखेंगे कि इस एक्ट के नीचे जो हमारा हैबिस कॉर्पस था उसको तो उड़ा दिया गया। यहाँ पे सिंपल सी बात है कि दो साल तक, ठीक है, दो साल तक बिना ट्रायल किए, बिना ट्रायल किए उस पर्सन को सिर्फ शक बुनियाद के ऊपर जहां उसे किसी न किसी एलिगेशन के नीचे जो था उसे जेल में रखा जा सकता था। ठीक है, शक के बिना पे दो साल तक आप उसे जेल में जो था उसे रख सकते थे। और इसके अंदर हम देखेंगे जो ट्रायल भी था उसको बड़ा स्पीडी ट्रायल यहाँ पे किया गया, जिसके अंदर तीन हाईकोर्ट जज का बेंच बैठता था और जो भी हाईकोर्ट का डिसीजन हो जाता था वो फाइनल होता था। पहले होता था 1935 में जब हमारी फेडरल कोर्ट बनती है, उससे पहले क्या होता था कि अभी तक अगर हाईकोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया है तो उसकी अपील आप लंदन में प्राइवी काउंसिल में कर सकते थे, लेकिन इस एक्ट के नीचे वो भी खत्म कर दिया गया। कहते जी कोई अपील नहीं होगी, हाईकोर्ट ने जो डिसीजन दे दिया फुल एंड फाइनल होगा और ट्रायल दो साल तक तो मतलब कि कोई गुंजाइश ही नहीं है। तो it was the murder of the basic liberty, एक murder of the civil liberty था यहाँ पे। तो इस इसके अगेंस्ट में पूरे देश में एक बड़ा जो एक जिसे एक प्रोटेस्ट है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है और महात्मा गांधी भी इसके अंदर जो था बड़ा एक एक्टिव पार्टिसिपेशन करते हैं। गांधी जी फरवरी 1919 में एक सत्याग्रह सभा की ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे रखते हैं और गांधी जी कहते हैं कि भाई आ, हम जो हैं एक नॉन एक बड़ा नॉन वायलेंस पीसफुल तरीके के साथ इस एक्ट के अगेंस्ट में हम प्रोटेस्ट यहाँ पे करेंगे। तो गांधी जी इसके हम देखते हैं कि ये जो रॉयलेट एक्ट था, जहाँ ये जलियांवाले बाग का इंसिडेंट था, it become a kind of foundation of the future non cooperation movement का बेस बनता है। तो जब गांधी जी ने इस इसके अगेंस्ट में एक मास प्रोटेस्ट की शुरुआत की, उनको अरेस्ट कर दिया गया। उनकी अरेस्ट के अगेंस्ट में पूरे इंडिया में जो था वो प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया। तो उनको उनकी अरेस्ट अरेस्ट के पंजाब के ऊपर इसका खास करके इफेक्ट हुआ। पंजाब के अंदर दो लीडर थे, doctor Satpal and doctor Saifuddin Kitchlew, एक हिंदू लीडर थे, एक मुस्लिम लीडर थे। दोनों को उस समय पंजाब के जो उस समय अमृतसर के जो डिप्टी कमिश्नर थे उन्होंने बुलाया कि भाई हम आपसे बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन बातचीत करने के बहाने पे उनको अरेस्ट कर दिया, जिसके कारण ये थोड़ा और भी बवाल हो गया। तो तब जाके यहाँ पे देखा कि सिचुएशन थोड़ी वायलेंट होती नज़र आ रही थी यहाँ पे। तो तब पंजाब की गवर्नमेंट ने क्या किया, ठीक है, कि पूरे का पूरा जो उस समय जहाँ पे जनरल डायर भी दो आएंगे, ठीक है, उस समय जो इस एरिए के जो गवर्नर हम जिसे कह देते हैं, ही वाज जनरल डायर, और उनके द्वारा ऑर्डर करके अमृतसर का और इस एरिया का पूरा जो मिलिट्री कमांड था वो दे दिया गया in the hand of General Reginald Dyer. तो रेजिनल्ड डायर जो थे, जो मिलिट्री ऑफिसर थे, उनको यहाँ पे कमांड दे दी गई कि भाई now you have to look after. तो जो पूरा एरिया था मिलिट्री के हाथों में दे दिया गया। जनरल रेजिनल्ड डायर जो था उसने यहाँ पे, ये जो पिक्चर भी आप देख रहे हैं, जनरल रेजिनल्ड डायर की पिक्चर यहाँ पे लगी हुई है। तो जनरल रेजिनल्ड डायर ने ऑर्डर पास कर दिया कि भाई कोई भी जो है वो तीन से चार से ज़्यादा लोग जो है इकट्ठे नहीं होंगे। अब तेरह अप्रैल बैसाखी का दिन, जैसे कि you know it was the it is the big harvesting day, हर एक बहुत बड़ा हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है और नॉर्थ इंडिया में इसको बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट भी किया जाता है। बैसाखी वाले दिन हज़ारों लोग जो थे गोल्डन टेम्पल नॉर्मली वहाँ पे लोग आते थे टू पे द ऑबिसेंस। तो ये बेसिकली अभी तो हम जलियांवाले बाग कहते हैं, तो उस समय it was not a kind of बाग, तो ये एक बड़ा ओपन ग्राउंड एरिया वहाँ पे हुआ करता था, ठीक है। तो वहाँ पे काफ़ी लोग इकट्ठे हो रखे थे, लेकिन इस ग्राउंड की जो बनतर थी इस तरह की थी कि तीनों तरफ से ये कवर था और इसका एग्जिट जो था वो एक तरफ से था। तो जब जनरल रेजिनल्ड डायर को पता चला कि इस तरह से लोग इकट्ठे हो गए, तो वो ही टुक हिज आर्मी यूनिट, उन्होंने पूरा लिया, अपना एमुनेशन वगैरह लिया और उन्होंने वहां पे पहुंच गए। कोई नॉर्मल होता है कि अगर किसी क्राउड को डिस्पर्स करना है तो कंसर्न पुलिस या मिलिट्री अथॉरिटी वो वार्न करते हैं कि भाई आप यहाँ से 10 मिनट में डिस्पर्स हो जाइए, जहाँ नहीं फिर भी होते हैं तो एयर में फायरिंग की जाती है, वार्निंग शॉट किए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई वार्निंग नहीं की गई, कोई टाइम नहीं दिया गया वहाँ से जाने के लिए। सिंपल आए और जो एग्जिट पॉइंट था उस एग्जिट पॉइंट को इन्होंने ब्लॉक करके वहाँ पे फायरिंग स्टार्ट कर दी। और ये फायरिंग तब तक होती रही जब तक कि एमुनिशन ख़त्म नहीं हो जाता। And you can very well imagine the situation कि जब कोई 50-60 army peoples and they are firing over the innocent people जो भीड़ में इकट्ठे हो रहे हैं, तो लोग बेचारे बच्चे, बूढ़े, औरतें, जो भी वहाँ पे लोग उस भीड़ में शामिल थे, कोई अपनी जान के लिए कोई किधर भाग रहा था, कोई वहाँ पे कुआँ था उसमें कूद रहा था, तो उसके अंदर भी बहुत सारी हंड्रेड्स ऑफ बॉडीज़ के अंदर मिली। तो इसके अंदर अगर ऑफिशियल रिपोर्ट देखा जाए तो ब्रिटिश कहते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली 379 और 400 पीपल किल्ड और 1000 के अलावा जो थे वो सीरियसली इंजर्ड हो गए। लेकिन अनऑफिशियल रिपोर्ट यहाँ पे बताती है कि नंबर इतने नहीं थे, नंबर इससे भी बहुत ज़्यादा थे। अब इसने एक बड़ा, इस इंसिडेंट ने इतना ज़्यादा एक इन्फ्लुएंस जो था, एक इतना ज़्यादा एक गुस्सा और इतना ज़्यादा एक इमोशनल इफेक्ट पूरे इंडिया के ऊपर किया, तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने भी जो उन्हें नाइटहुड का टाइटल जो स्टेटस दिया हुआ था उसको उन्होंने वापस कर दिया कि मैं ऐसी गवर्नमेंट जो निहत्थे लोगों को मारती है उनसे इस तरह का कोई भी ऑनर जो है वो नहीं ले सकता हूँ यहाँ पे। तो इस तरह से जो लोगों को यहाँ पे मारा गया, people were crying for water, people are crying for help, but they were only getting the police firing. बहुत बड़ा इंसिडेंट अब ये हो चुका था। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी पता था कि ये कोई छोटा इंसिडेंट नहीं है, बहुत बड़ा इंसिडेंट है वो यहाँ पे हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए अब यहाँ पे पहले तो जो कांग्रेस थी वो गवर्नमेंट को कह रही थी कि you should have some kind of कोई कमेटी आपको यहाँ पे फॉर्म करनी होगी, because you have to establish the responsibility. अब ऐसे नहीं हो सकता है कि you just say कि भाई हो गया तो हो गया, नहीं, you have to fix the responsibility and you have to punish that person. तो जब यहाँ पे गवर्नमेंट ने पहले तो कोई कमेटी यहाँ पे नहीं रखी, लेकिन बाद में जब कांग्रेस ने एक नॉन ऑफिशियल इंक्वायरी कमेटी की यहाँ पे स्टार्ट कर दी यहाँ पे, तो तब ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी यहाँ पे एक कमेटी की अपॉइंटमेंट करनी पड़ी। इस कमेटी को कहा जाता है हंटर कमेटी, जिसको हेड करते थे लॉर्ड विलियम हंटर जो थे वो यहाँ पे इसको हेड करते थे, who was the senator of College of Justice of Scotland के थे, इसलिए हंटर कमेटी कहा जाता है। इस कमेटी के सात मेंबर थे, जिसमें चार ब्रिटिश थे और तीन मेंबर जो थे वो यहाँ पे इंडियन आ जाते थे। कई बार आपको इस कमेटी के मेंबर के ऊपर भी जा सकता है, तो अगर आप ब्रिटिश मेंबर की बात करेंगे तो लॉर्ड विलियम हंटर वो इस कमेटी को हेड कर रहे थे। W F Rice additional secretary to the government of India इसके मेंबर थे। जस्टिस जी सी रैंकिन जो कैलकाटा हाई कोर्ट के जज थे वो इसके मेंबर थे, और major general sir George Barrow जो कमांडेंट थे उस समय के पेशावर डिवीज़न के, तो ये भी इस कमेटी के मेंबर थे। चार ब्रिटिश थे, इसके साथ तीन इसके अंदर और इंडियन मेंबर थे, सर चिमनलाल सीतलवाद, पंडित जगत नारायण और सरदार सुल्तान अहमद खान, ये तीन इंडियन मेंबर थे। ये नाम याद रख लेने, कोई कई बार आपको इसके ऊपर जो क्वेश्चन है वो आगे पुट ऑन किया जा सकता है। इसके बाद इस कमेटी के बाद इस कमेटी के अंदर क्या डिसीजन लिखा, तो कमेटी ने चलो एक तो यहाँ पे बोला कि ठीक है जो रेजिनाल्ड डायर ने जो किया है ये बहुत ही मतलब गलत किया है, इसको क्रिटिसाइज किया, लेकिन उन्होंने इसका क्रिटिसिज्म दो तरफ से किया। हंटर कमेटी ने कहा कि रेजिनाल्ड डायर भी गलत है लेकिन महात्मा गांधी भी गलत थे यहाँ पे, क्योंकि उन्हें ये इतना बड़ा मास मूवमेंट नहीं चलाना आपको चाहिए था, क्योंकि उन्होंने इतना बड़ा मास मूवमेंट चलाया तो उसके कारण ये इंसिडेंट जो था यहाँ पे हुआ। तो बाद में जनरल डायर जो थे उनको इंग्लैंड भेज दिया गया, उनको थोड़ा कमांड से रिलीव भी कर दिया गया यहाँ पे। हालांकि ब्रिटिश पार्लियामेंट में क्रिटिसाइज किया but not up to a that mark ना, कि उस, उस लेवल पे नहीं हुआ कि जिस लेवल पे वो होना चाहिए था। और अल्टीमेटली इंग्लैंड में तो रेजिनाल्ड डायर को एक हीरो की तरह देखा जाता था कि भाई ठीक है इन्होंने अपनी ड्यूटी की है and he work for the British interest and जैसा होता है। तो जनरल डायर को इंग्लैंड भेज दिया गया। गांधी बड़े खफा हुए, गांधी जी बड़े खफा हुए। तो जैसे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने तो इमीडिएटली अपना नाइटहुड का स्टेटस वापस कर दिया, तो गांधी जी ने जब ये कमेटी का रिपोर्ट देखा और ब्रिटिश का रिस्पॉन्स देखा तो उन्हें बड़ी निराशा हुई कि यार मैं I was thinking very high about you people and about your justice and but now I am greatly disillusion और बड़ी मैं निराशा मुझे यहाँ पे हुई है, जिस-, जिसके चलते गांधी जी ने भी अपना केसर हिंद जो उन्हें 1915 में मेडल दिया गया था ये इन्होंने वापस कर दिया यहाँ पे। तब जाके अब इंडियन तो इंडियन होते हैं, ठीक है, तो अब यहाँ पे जिस तरह से ये पूरा इंसिडेंट हुआ जलियांवाले बाग का, बहुत सारे लोगों के ऊपर इसका इफेक्ट भी पड़ा। And one of the person who was here Udham Singh, then Udham Singh took the revenge of this particular Jallianwala Bagh incident here. Udham Singh के बारे में आप सभी लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, द ग्रेट फ्रीडम फाइटर। तो तब ये लंदन में जाते हैं और ये लंदन में जाके वहां पे अपनी इस जलियांवाले बाग का इंसिडेंट का जो बदला है वहां पे लेते हैं। जो उधम सिंह थे इनका बर्थ संगरूर में हुआ था, पंजाब का जो संगरूर डिस्ट्रिक्ट था वहां पे इनका हुआ था, 1899 के पास इनका बर्थ हुआ था। गदर पार्टी अमेरिका के अंदर भी काफ़ी एक्टिविस्ट यहाँ पे रह चुके थे यहाँ पे, और तब यह लंदन में जाके ये उस समय, अ, गवर्नर ओ डायर को शूट करते हैं। ये थोड़ा याद रखना है आपने, रेजिनाल्ड डायर को नहीं मारा था जिसने गोलियां चलवाई थी, लेकिन जो उस समय का लेफ्टिनेंट गवर्नर था पंजाब का, उसको इन्होंने वहां पे शूट किया था, क्योंकि उधम सिंह को लगता था कि by his order this whole thing happen, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे मिलिट्री रूल और ये सारे ऑर्डर दिए थे, तो इनके कारण ही ये सारा जो इंसिडेंट हुआ। तो जनरल ओ डायर को इन्होंने, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे पंजाब के, उनको इन्होंने वहां पे जाके 1934 के बाद आगे जाके इन्होंने वहां पे जाके इनको शूट किया। ये शूट इन्होंने किया 1940 में जाके।
और जनरल और डायर जो थे एक कैक्सटन हॉल में एक वहाँ पे मीटिंग में स्पीच कर रहे थे, तो वहाँ पे इनको यहाँ पे गोली मारी गई, जिसको बाद में इनको अरेस्ट भी किया गया। हालांकि इस एक्ट के लिए पहले लॉयर जो वहाँ की लीगल सपोर्ट भी दी गई, तो आप थोड़ा बहुत जो है, अगर आप इन, कोशिश किया गया कि आप अगर अपनी इसके लिए थोड़ा माफ़ी मांग लेते हैं या रिग्रेट कर लेते हैं तो शायद आपकी डेथ सेंटेंस को हम लाइफ इम्प्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर देंगे। लेकिन उधम सिंह ने कहा कि नहीं, मैंने जो किया है मुझे उसका कोई रिग्रेट नहीं है और मैंने जो जलियांवाले बाग के इंसिडेंट का जो बदला है वो आज मैंने लिया है यहाँ पे, जिसके लिए इन्हें 1940 में पेंटोविला जेल के अंदर इनको हैंग भी किया था। हालांकि गांधी जी क्योंकि वो नॉन वायलेंस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते थे, उन्होंने इसको सपोर्ट नहीं किया था। उन्होंने कहा था कि हमें इस चीज़ों को लेके जो है थोड़ा अलग रहना है। तो उत्तराखंड में उधम सिंह नगर जो है वो इन्हीं के नाम पे जो है यहाँ बना हुआ है, ठीक है। सो स्टूडेंट, आज हमारा जो लेक्चर होगा it is up to this particular point, ठीक है। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो यहाँ तक रहेगा। कल हम इससे आगे चलेंगे 1921 के बाद। Tomorrow we are going to read about Khilafat movement, non cooperation movement और बाकी के जो हमारे टॉपिक हैं ये हमारा कल से होगा, ठीक है जी। Clear up to the this point? History सबको समझ में आ रही है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है? बोरिंग तो नहीं लग रही है? ओके अरुण जी, समटाइम ये थोड़ा नेट का माइट भी। तो ठीक है जी, आज का लेक्चर सबको क्लियर है? ओके, मैं Mahendra, I will ask the team, I will let inform them try to sort out this problem. तो ठीक है जी, then have a nice day and all the best. अपना रिवीजन अच्छी तरह से करते रहिए, एग्ज़ाम आपका नज़दीक है तो गिव your best. कोई भी चीज़ इंडिया का सिलेबस है तो मैंने काफ़ी डिटेल में और डीप में जाके आपको कवर करवा दिया है, तो मुझे उम्मीद है कि आपके मेजॉरिटी ऑफ जो क्वेश्चन हैं जो आपको एग्ज़ाम में आएंगे वो आपको इन लेक्चर में आपके मिल जाएंगे। बस अपना अच्छी तरह से रीड और otherwise you will not feel much problem in solving the modern history question.
Okay student, if you have any question you can ask me now, otherwise I am uh, going to end this class. Okay ji, then see you tomorrow. कल यहाँ से आगे चलेंगे, खिलाफत मूवमेंट और नॉन कॉपरेशन से आगे का।